तो Godzilla X Kong New Empire Movie के अंदर हम सभी को Godzilla की एक बिल्कुली नई evolved form देखने को मिलने वाली है जिसे हम अवी Pink Godzilla के नाम से बुला रहे हैं और इस Pink Form के अंदर I think हमें Godzilla की कई सारी upgraded powers भी देखने को मिलने वाली है इसलिए अब ये कोशन आता है कि क्या ये upgraded Pink Godzilla इससे पहले Monsterverse में दिखाए गए ब्लू Godzilla यानि की अपने normal Godzilla से ज़्यादा powerful होगा या फिर नहीं इस वीडियो में आज हम यही चीच जानेंगे तो बिना किसी देरी केश चलिए सुरू करते हैं तो सबसे पहले हम थोड़ा बहुत blue Godzilla यानि की normal Godzilla के बारे में जान लेते हैं तो Godzilla Monsterverse का एक काफी powerful और strongest monster है जो की size में almost 400 feet से भी जादा बड़ा और बजन में 90,000 टन से भी जादा भारी है Monsterverse के अंदर Godzilla को King of the Monster भी कहा जाता है यानि की सभी monsters का राजा और ऐसा इसलिए क्योंकि Godzilla ने Monsterverse के अंदर कई सारे monsters को अपनी strength के दम पर हराया है 2014 की Godzilla movie के अंदर Godzilla ने सबसे पहले Mewtos को हराया उसके बाद King of the Monster movie में Space Sight King Ghidorah को और Godzilla vs Kong movie में तो उसने Kong को भी धूल चटा दी थी वो तो Kong से fight करने की बज़े से Godzilla काफी जादा ठक गया था वरना वो Mecha Godzilla को भी easily defeat कर देता बात करें Blue Godzilla की powers की तो Blue Godzilla के पास काफी कमाल की powers मौझूद है जिसमें सबसे पहले आती है उसकी Super Strength जिससे वो भारी से भारी चीजों को उठाने के साथ साथ बड़ी से बड़ी बिल्डिंग्स को चुटकियों में Test Ness कर सकता है यहां तक की वो सिर्फ अपने चलने से ही काफी खतरनाक Earth Quicks को भी प्रेडूस कर सकता है और इतना ही नहीं बलकि Godzilla Monster Wars के अंदर Strength के मामले में Kong को भी पीछे छोड़ चुका है लेकिन इसके अलावा Godzilla की बौडी भी बहुत ही जादा डोरेवल है Monster Wars के अंदर Godzilla ने अभी तक कई सारे powerful attacks के साथ साथ दो powerful nuclear bombs को भी सर्वाइब किया है जहां उसने सबसे पहला nuclear bomb 1954 में सर्वाइब किया था और दूसरा King of the Monster मूवी में और इससे भी उपर King of the Monster मूवी में तो Godzilla ने स्पेस से आये King Ghidorah की gravity beam को भी सर्वाइब कर लिया था जो कि किसी भी monster के लिए आम बात नहीं है monster verse के अंदर जितने भी monsters मौजूद हैं उन में से ज़्यादा तर monster radiation के थुरू ही जिन्दा रहते हैं और Godzilla के साथ भी ऐसा ही है Godzilla के पास जितनी ज़्यादा radiation होती है उसकी powers भी उतनी ज़्यादा increase हो जाती है और King of the monster मौवी में हमने देखा भी था कि मौवी में Godzilla के हस से ज़्यादा radiation को एब्सॉप करने की बज़ा से वो वर्निंग गोड़जला में transform हो गया था और वर्निंग गोड़जला में transform होने के बाद उसने अपने thermonuclear pulses से King Ghidorah को जला कर मार दिया था और King Ghidorah को मारने के बाद ही Godzilla monsterverse के अंदर King of the monster बना बात की जाए Blue Godzilla के special attack यानि उसके atomic breath की तो Blue Godzilla जब भी किसी monster को strength के दम पर हरा नहीं पाता तब वो उस monsters को हराने के लिए उसके उपर अपने इस powerful attack atomic breath का यूज़ करता है Blue Godzilla की atomic breath इतनी ज़्यादा powerful है कि इसका एक ही attack किसी भी monsters को जला कर मारने के लिए काफी है और 2014 की Godzilla movie में Godzilla ने अपने इसी attack से mutos को हराया था Actually Godzilla जब भी ज़्यादा radiation को absorb करता है तब उसकी body में काफी ज़्यादा electromagnetic force generate होती है जिसे Godzilla अपने पीट पर लगे इन spikes में store करके रखता है और जरूरत परने पर वो इस energy को अपने मुह से एक laser की form में suit करता है जिसे हम atomic breath के नाम से बुलाते हैं और movie के writer ने तो यहाँ तक बोल रखा है कि Godzilla vs. Kong movie के अंदर अगर Godzilla पूरी तरह से recover होता तो Godzilla अपने atomic breath के 2-3 attack से ही मेंका Godzilla को easily defeat कर देता क्योंकि हम सभी ने देखा है कि Godzilla की atomic breath का temperature इतना ज़्यादा है कि Godzilla ने अपनी atomic breath से अर्थ से लेकर hollow earth तक की surface को पूरी तरह से जला दिया था वड गौजिला vs. Kong movie में मेंका Godzilla से बुरी तरह हारने के बाद अपना blue Godzilla evolved होने के लिए हाईवर नेशन में चला गया और वो hollow earth की radiation को absorb करने लगा और upcoming Godzilla x Kong new empire movie के trailer में जब Godzilla हाईवर नेशन से बाहर आया तब उस time हमें Godzilla की एक बिल्कुली नई evolved pink form देखने को मिली जिसे हम अभी पिंग Godzilla के नाम से बुला रहे हैं तो सबसे पहले बात करते हैं कि आखिर Godzilla को इस नई form के अंदर कौन कौन से नई upgrades मिले हैं और इसके साथ ही हम ये भी जानेंगे कि क्या ये पिंग Godzilla blue Godzilla से ज़्यादा powerful है या नई तो चलिए comparison को सुरू करते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं Godzilla के size की तो पिंग Godzilla blue Godzilla के मुकाबले size में काफी ज़्यादा बढ़ा है और ऐसा मैं इसले बोल रहा हूँ क्यूंकि अभी तक जितने भी पिंग Godzilla के toys निकल कर सामने आये हैं उन्हें देखकर ये साथ पता चल रहा है कि ये पिंग Godzilla blue Godzilla के मुकाबले size में ज़्यादा बढ़ा है इसके अलावा पिंग Godzilla की इस नई form के अंदर उसकी body पहले से काफी slim हो गई है जिस बये से अब पिंग Godzilla blue Godzilla के मुकाबले ज़्यादा fast moment कर सकता है और trailer के अंदर हम साब देख सकते हैं कि कैसे पिंग Godzilla Kong से भी ज़्यादा fast दोड़ रहा है और अगर आपने notice किया हो तो हमने पहले कभी भी Godzilla को मौस्टर वर्स के अंदर इस तरह भागते हुए नहीं देखा क्योंकि trailer के अंदर पिंग Godzilla बिल्कुल इंसानों की तरह दोड़ रहा है इसके अलावा Godzilla के दूसरे अपग्रेट की बात करें तो वो अपग्रेट मिला आया उसके हाथों को मौस्टर वर्स के अंदर हमने देखा आया कि ब्लू गौटजला के जो दोनों हाथ थे वो काफी ज़्यादा चोटे थे जिस ब्लू गौटजला अपनी फाइट्स में उनका यूज काफी कम करता था बट इस पिंक फॉर्म के अंदर हमें गौटजला के हाथों को पहले से काफी ज़्यादा बड़ा दिखाया गया है और ये चीज हम ट्रिलर में काफी अची तरह देख भी सकते हैं कि गौटजला के हाथ अब बिल्कुली मेका गौटजला की तरह काफी ज़्यादा बड़े हैं जिस वएसे अब गौटजला अपने हाथों का यूज अपनी फाइट्स में कर सकता है और अगर आपने नोटिस किया हो तो पिंग गौटजला को उसके ज़्यादा तर अपग्रेड्स मेका गौटजला से ही मिले हैं और ऐसा साइध इसलिए क्योंकि मेका गौटजला से बुरी तरह हारने के बाद ब्लू गौटजला को अपने डिसडवांटिच का पता चला होगा और हाइबरनेशन में जाने के बाद उसने अपने इन सभी डिसडवांटिच को अपने एवलुशन में दूर कर दिया इसके लाबा बात करें पिंग गौटजला के स्पाइक्स की तो हम सभी को पता आया कि गौटजला के पास जितने बड़े स्पाइक्स होंगे वो उतनी जादा रेडेशन को एब्जॉप करके एटोमिक ब्रिथ को सूट कर पायागा और साथ ही उसकी एटोमिक ब्रिथ भी उतनी जादा पावरफुल होगी तो हाँ गौटजला एक्स कौंग मूवी से पहले एक ब्लू गौटजला की जितनी भी डिसडवांटेज थी वो सभी डिसडवांटेज इस मूवी के अंदर गौटजला की एटवांटेज बन गई है जिस वाये से Pink Godzilla Blue Godzilla से पावरफुल तो होगा ही और एक और बात जो हमें भूलनी नहीं चाहिए कि Pink Godzilla Blue Godzilla का ही Evoled Form है जो की Blue Godzilla से जादा Strong, Fast और Powerful है और इसलिए अब हम यह कह सकते हैं कि Pink Godzilla Blue Godzilla से जादा Powerful तो होगा बट आपको क्या लगता है आप मुझे कमेंट में जरूर बताना कि क्या पिंग गॉजला ब्लू गॉजला से ज़्यादा पाउरफुल होगा या नहीं बागी तो हमें मूवी आने के बाद ही पता चलेगा कि ये पिंक गॉजला ब्लू गॉजला से कितना ज़्यादा पाउरफुल है सब तक के लिए आप हमारी दूसरी मॉस्टर वर्स से रिलेटेड बीडियो देख सकते हो